Hello everyone, welcome to It's All About Economics. For more videos, uh, lectures, tutorials uh, in economics, you can subscribe my channel. और आज का जो लेक्चर है वो है एक uh, और मेजर Macroeconomic इशू जो कि है balance of payment and exchange rate. हम देखने की कोशिश करेंगे इस पर्टिकुलर लेक्चर में कि क्यों ये एक मेजर Macroeconomic इशू है और क्यों Macroeconomic पॉलिसीज़ में Balance of Payment को बैलेंस करना और Exchange rate में जो डेविएशन है उसको दूर करना या स्टेबिलिटी बनाए रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और ये जो मेजर Macroeconomic इशू है, हमने जैसा कि देखा कि हम लास्ट लेक्चर्स में कुछ जो प्रमुख जो मेजर इश्यूज़ थे, जैसे कि problem of unemployment, national income, inflation, stagflation, business cycles, economic growth, इन सब की बात करके आ चुके हैं। और ये भी एक प्रमुख जो है वो Macroeconomic इशू है, एक मेजर Macroeconomic इशू है, जिसको हमको एक इसका एक इंट्रोडक्शन लेना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो विदाउट वेस्टिंग मच टाइम हम डायरेक्टली आते हैं कि Balance of Payment सबसे पहले है क्या। तो Balance of Payment एक तरीके का लेखा जोखा है और लेखा जोखा होगा तो उसमें जाहिर सी बात है दो पक्ष होंगे, एक होगा आपका क्रेडिट और दूसरा होगा आपका डेबिट। तो इसके भी दो पक्ष हैं, क्रेडिट और डेबिट। क्रेडिट क्रेडिट मतलब जो हमको जो हम रिसीव कर रहे हैं एक अपने कंट्री में, और डेबिट मीन्स जो हम पेमेंट्स कर रहे हैं अपने किसी भी तरीके के कंजम्पशन या किसी भी तरीके के सर्विसेज के लिए। तो आपका जो भी, अगर हम पर्टिकुलरली इंडिया की बात करें तो इंडिया के जो रेजिडेंट्स हैं वो रेस्ट ऑफ the world के साथ उनके क्या, क्या इकोनॉमिक ट्रांजैक्शन हैं, अगर हम उनको इस तरीके से रिकॉर्ड करें क्रेडिट और डेबिट में किसी पर्टिकुलर टाइम पीरियड के लिए, let suppose we are talking about the financial year of twenty twenty one to twenty twenty two, तो इसको हम बोलेंगे कि ये Balance of Payment है, ठीक है। और Balance of Payment क्या हो गया, ये एक लेखा जोखा हो गया किसी एक देश के नागरिकों का दूसरे देश यानी उस देश से अन्य यानी रेस्ट ऑफ द वर्ल्ड के साथ जो भी आर्थिक जो लेन देन होगा, जो भी इकोनॉमिक ट्रांजैक्शन होगा, उन सब का रिकॉर्ड जो है वही बीओपी है, यानी Balance of Payment है या भुगतान संतुलन है। अब भुगतान संतुलन में बेसिक है कि भाई क्रेडिट और डेबिट है, तो क्रेडिट में क्या-क्या आ जाता है, यानी आपको किन-किन चीज़ों से जो है वो इनकम प्राप्त हो रही है। आ, हमारे देश के रेजिडेंट्स को अगर हम इंडिया की बात करें तो कोई भी कमोडिटी अगर हम यहाँ से एक्सपोर्ट करते हैं तो उसके बदले में हमको फॉरेन एक्सचेंज मिलेगा। अगर हमने लेट सपोज़ कि कोई कमोडिटी जो है वो हमने श्रीलंका को या हमने यूएस को या हमने यूरोपियन किसी भी कंट्री को एक्सपोर्ट किया तो उसके बदले में हमको फॉरेन एक्सचेंज मिलेगा और ये फॉरेन एक्सचेंज जो है वो हमारी इनकम यानी रिसीट्स की तरह काम करेगा, तो हमारे क्रेडिट में इसकी जो एंट्री हो जाएगी। प्लस इसके साथ ही साथ जो सर्विसेज हमने रेंडर की हैं, यानी जो हमने सर्विसेज दूसरे देशों के लोगों को और दूसरे देशों को जो दी हैं, उन सर्विसेज के बदले में भी जो हमको फॉरेन एक्सचेंज मिलेगा वो भी हमारा किसमें आएगा, हमारी रिसीट्स में आएगा, यानी हमारे क्रेडिट में आएगा। इसी के साथ साथ जो कैपिटल हम रिसीव कर रहे हैं नेशन दूसरे जो देशों से, तो वो वो सारी जो कैपिटल रिसीव हो रही है वो चाहे इन्वेस्टमेंट के रूप में हो, वो चाहे जो है वो बोरोइंग्स के रूप में हो, वो सब किसमें आएगा, आपके रिसीट्स में आएगा। इसी तरीके से इसका जो दूसरा पार्ट है जो है डेबिट का, यानी जो आपका पेमेंट्स का पार्ट है। और ऑब्वियस है कि अगर हम एक्सपोर्ट कर रहे थे तो हमको इनकम मिल रही थी, और अगर हम इंपोर्ट करेंगे गुड्स को, कमोडिटीज़ को, तो ऑब्वियस है कि हमको जो फॉरेन एक्सचेंज हम कमा रहे हैं वो फॉरेन एक्सचेंज हमको इन इम्पोर्ट्स के कंजम्पशन के लिए या इन इम्पोर्ट्स के लिए, आयात के लिए हमको खर्च करने पड़ेंगे। तो ये ऑब्वियस है कि हमारे डेबिट में जाएगा। इसी तरीके से अगर आ, हम दूसरी दूसरों की सर्विसेज ले रहे हैं, दूसरे देशों की सेवाएँ ले रहे हैं, आ, तो ये भी हमारे किसमें जाएगा, ये भी हमारे डेबिट में जाएगा, यानी हमारे पेमेंट्स में जाएगा। इसी तरीके से capital transferred to foreign countries, यानी जैसे लेट सपोज कि हमारे देश के जो बड़े बड़े इन्वेस्टर्स हैं, जैसे आपके अंबानी ग्रुप हो गया, जैसे आपका टाटा ग्रुप हो गया, आपके मित्तल ग्रुप हो गया, तो मान लीजिए कि हमारे इस तरह से जो इन्वेस्टर्स हैं वो दूसरी कंट्रीज़ में अगर इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं तो जो इकोनॉमी में से हमारे इकोनॉमी में से इन्वेस्टमेंट कहाँ जा रहा है, दूसरी इकोनॉमी में, तो ये कैपिटल एक तरीके से कहाँ हो रही है, ट्रांसफ़र हो रही है, तो ये हमारे डेबिट पक्ष में दिखाएगा। ओके, इसको भी हम थोड़ा सा और डिटेल में देखने की कोशिश करेंगे। आ, तो ये आपके दो पक्ष हो गए, क्रेडिट डेबिट, और यही Balance of Payment है। ना सिंपली आप समझने की कोशिश करें तो जो आपका Balance of Payment है इसमें दो अलग-अलग तरीके के अकाउंट होते हैं। एक आपका होता है करंट अकाउंट और दूसरा होता है आपका कैपिटल अकाउंट। तो करंट अकाउंट में क्या-क्या चीज़ें आ गई, करंट अकाउंट में आपके आ गए विजिबल्स और इनविजिबल्स। विजिबल्स मतलब क्या होता है, जो वस्तुओं का जो कमोडिटीज़ का जो व्यापार होता है। क्यों? क्योंकि वो हमको दिखती हैं, उनकी शिपमेंट होती है, है ना, और उनकी शिपमेंट होगी तो वो एक आ, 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 एक आपके पोर्ट से दूसरे पोर्ट में उसकी जो है वो आवागमन होगा। यानी यहाँ से ये मान लीजिए कि ये आपका विशाखापत्तनम का पोर्ट है, तो लेट्स सपोज़ कि ये अगर श्रीलंका में कोलंबो पोर्ट पे जा रहा है तो ये कोलंबो पे इसकी रिसीविंग होगी और ये आपको शो हो रहा होगा। क्यों? क्योंकि ये कमोडिटीज़ का ट्रेड है, तो कमोडिटीज़ के ट्रेड को इसीलिए हम विजिबल्स का ट्रेड बोलते हैं, है ना। और इसमें आप फॉर एग्जांपल आप बोल सकते हैं कि क्रूड ऑयल है, जैसे लेट सपोज कार्स हैं, मोबाइल्स हैं, कंप्यूटर्स हैं, ये सारी चीज़ें जो हैं वो आपकी एक्सपोर्ट इंपोर्ट इन सब में इसमें शो होगा। इसके साथ साथ हमारा जो दूसरा होता है, ये है पार्ट इसका करंट अकाउंट का, वो है इनविजिबल्स का। इसमें मुख्यतः जो हैं वो आती हैं trade in services. Trade in services mean सेवाओं का जो है वो व्यापार, और इसमें आते हैं आपके ट्रांसफ़र्स, है ना। तो पहले इसको समझ लीजिए क्यों हम इनको इनविजिबल्स बोल रहे हैं, क्योंकि ये किसी पोर्ट पर इनका कोई रजिस्ट्रेशन और शो नहीं हो रहा है, ना ही ये पोर्ट टू पोर्ट हो रहा है। ये सारी चीज़ें जो हो रही हैं, सर्विसेज का जो आदान प्रदान हो रहा है, वो वो आपका विजिबल नहीं है, कोई पोर्ट में एंट्री नहीं है, दूसरे पोर्ट में किसी तरीके की एंट्री नहीं है, ये सब फाइनेंशियल ट्रांजेक्शन्स के थ्रू हो रहा है, है ना। तो ट्रेड इन सर्विसेज को अगर आप देखें तो इसमें दो तरीके की ट्रेड इन सर्विसेज होती हैं, एक तो फैक्टर, एक तो आपकी फैक्टर हो गई और एक आपकी हो गई नॉन फैक्टर ट्रेड। तो एक आपकी फैक्टर ट्रेड हो गई और एक आपकी नॉन फैक्टर ट्रेड हो गई, पर्टिकुलरली अगर आप ट्रेड इन सर्विसेज की बात करें तो फैक्टर ट्रेड में क्या क्या आता है। फैक्टर ट्रेड में आपका आता है कॉम्पनसेशन, आपका इन्वेस्टमेंट इनकम और आपके डिविडेंड्स, आपके प्रॉफिट्स, इंटरेस्ट, ये सारी चीज़ें। तो जो भी पैसा आपने लगा रखा है उसका जो भी डिविडेंड आ रहा है, इन्वेस्टमेंट इनकम आ रही है, कॉम्पनसेशन आ रहा है, इंटरेस्ट कंपोनेंट आ रहा है, वो सब जो है वो फैक्टर ट्रेड इन सर्विसेज में आता है। नॉन फैक्टर ट्रेड इन सर्विसेज में जैसे ले सपोज कि आपकी जो सर्विसेज हैं, जैसे बैंकिंग सर्विसेज हैं, उनका कोई कंजम्पशन कर रहा है तो वो इसमें आएगा। शिपमेंट आपकी सर्विसेज हैं उसका कोई यूज़ कर रहा है तो इसमें आएगा। सॉफ्टवेयर सर्विसेज आप प्रोवाइड करा रहे हैं तो उसका जो ट्रेड है वो इसमें आएगा। तो ये आपको समझ में आ गया होगा कि फैक्टर और नॉन फैक्टर में डिफरेंस क्या है। फैक्टर्स मीन्स जो जो भी आपने जो भी आपके इन्वेस्टमेंट्स हैं उससे उसके बदले में आपको इन्वेस्टमेंट इनकम के बदले में आपको डिविडेंड, प्रॉफिट्स या इंटरेस्ट मिल रहा हो। और नॉन फैक्टर्स में जो भी आपकी सर्विसेज आप प्रोवाइड कर रहे हैं उसके बदले में डायरेक्टली जो आपको रेम्यूनरेशन मिल रहा हो वो आपका ट्रेड इन सर्विसेज में आता है। इसके साथ ही साथ जो आपके ट्रांसफ़र्स हैं, ट्रांसफ़र्स में आपका गिफ्ट्स होते हैं, आपके रेमिटेंसेज होते हैं, आपके ग्रांट्स होते हैं, तो ये सारी चीज़ें जो हैं वो ट्रांसफ़र्स में आएंगी। और नेट ट्रांसफ़र्स आप निकाल सकते हैं कि आपको कितने गिफ्ट्स, आपकी कंट्री को कितने गिफ्ट्स, कितने ग्रांट्स और कितने रेमिटेंसेज मिले हैं, प्लस आपकी कंट्री से कितने गिफ्ट्स दूसरी कंट्रीज़ को, ग्रांट्स दूसरी कंट्रीज़ को या रेमिटेंसेज जो हैं वो दूसरी कंट्रीज़ को गए हैं, और उससे आप अपना नेट ट्रांसफ़र निकाल सकते हैं, है ना। उसी तरीके से आप यहाँ पे नेट ट्रेड इन सर्विसेज निकाल सकते हैं, आप यहाँ से नेट विजिबल्स निकाल सकते हैं कि आपके यहाँ कमोडिटी के इंपोर्ट कितना है और आपका कमोडिटी के एक्सपोर्ट्स की वैल्यू क्या है, और इस तरह से आप जो है वो net trade in trade in goods या नेट विजिबल्स निकाल सकते हैं। और इसी तरीके से इन दोनों को अगर आप जोड़ के इनका नेट निकाल दें तो नेट ऑफ विजिबल्स आ जाएगा। Now coming to capital account, अगर हम कैपिटल अकाउंट की बात करें तो कैपिटल अकाउंट में बेसिकली जो है वो आपका एक तो फॉरेन इन्वेस्टमेंट्स आते हैं और दूसरा जो आपका लोन और आपके नॉन रेजिडेंट्स डिपॉजिट्स और अदर फ्लोज आते हैं, ठीक है। बेसिकली आपको ये समझने की ज़रूरत है यहाँ पे कि फॉरेन इन्वेस्टमेंट में मेजरली जो आपका है वो है आपका एफडीआई, जिसको आप फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट कहते हैं, और इसके साथ ही साथ जो आपका पोर्टफोलियो इन्वेस्टमेंट होता है वो है। दोनों में बेसिक डिफरेंस ये है कि एफडीआई जो है ये लॉन्ग टर्म के लिए आता है, एक फिक्स टाइप का इन्वेस्टमेंट होता है, बट पोर्टफोलियो इन्वेस्टमेंट जो होता है वो शॉर्ट टर्म इन्वेस्टमेंट्स होता है। ज़्यादातर स्टॉक मार्केट्स में जो पैसा जो जाता है वो पोर्टफोलियो इन्वेस्टमेंट्स के थ्रू ही जाता है। और इसमें आप प्रमुख रूप से आप देखेंगे तो F I Is, foreign investment institutional investors जो होते हैं उनके थ्रू पैसा आता है। तो इसके साथ ही साथ इक्विटीज़ होती हैं, बहुत सारी यूरो इक्विटीज़ हैं, और ये सारी चीज़ें जो हैं आपकी फॉरेन इन्वेस्टमेंट्स में आ गई। इसके साथ ही साथ आप देखें तो एक एक्सटर्नल असिस्टेंट्स को भी आप जो है वो कैपिटल अकाउंट में रख सकते हैं। आपके, आपकी कंट्रीज़ को कितना एक्सटर्नल असिस्टेंट मिला है। प्लस इसके साथ ही साथ लोन की हम बात करें तो लोन भी डिफरेंट टाइप के, जैसे कमर्शियल बोरोइंग्स आपने कहाँ से कितनी ली हैं, तो वो कमर्शियल बोरोइंग्स का जो है वो डेटा जो है वो यहाँ पे आएगा। आपके देश ने कितनी कमर्शियल बोरोइंग्स ली हैं वो आपके रिसीट्स में आएंगी। आपके देश ने कितनी कमर्शियल बोरोइंग्स दूसरे नेशंस को दी हैं वो आपके डेबिट में या पेमेंट्स में आएगा। तो इस तरीके से, और प्लस एन आर डिपॉजिट्स यानी नॉन रेजिडेंट डिपॉजिट्स, जैसे कि हमारे जो इंडियंस हैं यानी एन आर आईज हैं, नॉन रेजिडेंट इंडियंस जो भी बाहर रह रहे हैं, वो जो है जो भी एन आर डिपॉजिट्स हमारे देश के साथ जो मेंटेन कर रहे हैं उसमें कितने जो कितना जो है वो आ, पैसा जो है वो आता है, और प्लस यहाँ से कितना जो है वो यहाँ जो नॉन रेजिडेंट नॉन रेजिडेंट रह रहे हैं वो कितना पैसा बाहर भेजते हैं, उसको आप नेट निकाल सकते हैं। तो वो सारा जो है आपके कैपिटल अकाउंट में जाता है। इसके इसके अलावा आप बहुत सारे अदर फ्लोज भी देख सकते हैं, जैसे रूपी डेट सर्विस है, और इसके साथ ही साथ अदर जो कमर्शियल बोरोइंग्स हैं वो सारी जो हैं इस कैपिटल अकाउंट में आती हैं। तो I hope कि एक इंट्रोडक्टरी आपको समझ में आ गया होगा कि बी ओ पी के दो पार्ट हैं, करंट अकाउंट और कैपिटल अकाउंट, और किस तरीके से करंट अकाउंट में आप विजिबल्स और इनविजिबल्स को देखते हैं, कैपिटल अकाउंट में आप foreign investments, loans, commercial borrowings, N R deposits, other flows को देखते हैं। Now coming to the thing कि जो भी आपका चाहे सरप्लस हो चाहे वो डेफिसिट हो Balance of Payment में, अब ऑब्वियस है कि आप जब भी Balance of Payment ये लेखा जोखा बनाएंगे तो हो सकता है कि आपकी कंट्री में, आ, में इंपोर्ट ज़्यादा हो रहा हो और एक्सपोर्ट्स कम हो रहा हो। हो सकता है कि इसका उल्टा हो, एक्सपोर्ट्स आपको आपके ज़्यादा हों और इंपोर्ट्स कम हो। और इसी तरीके से कैपिटल फ्लोज में भी हो सकता है मिसमैच हो। ज़रूरी नहीं है कि जितना आपका बाहर जा रहा है फ्लो उतना ही जो है वो फ्लो अंदर आ रहा हो, है ना। तो हो सकता है कि इसमें जो है वो सरप्लस या डेफिसिट हो आपके बीओपी में। बीओपी में सरप्लस का मतलब क्या है कि आप जो है आपके यहाँ रिसीट्स जो हैं वो ज़्यादा हैं, है ना, और, और, और आपके पेमेंट्स जो हैं वो कम हैं, ठीक है, यानी आपका क्रेडिट ज़्यादा है और डेबिट कम है, ठीक। तो ये आपका सरप्लस कहलाएगा। इसका उल्टा जो है वो डेफिसिट हो जाएगा, यानी आपके रिसीट्स कम हैं और आपके पेमेंट्स ज़्यादा हैं। तो दोनों ही सिचुएशन जो हैं वो किसी भी इकोनॉमी के लिए जो है वो प्रॉब्लम्स क्रिएट करती हैं। हम देखेंगे इसको कि ये कैसे प्रॉब्लम क्रिएट करती हैं कि Balance of Payment में अगर आपको आपको सरप्लस है तब भी आपको किसी तरीके के नुकसान हो सकते हैं, अगर डेफिसिट है तो कुछ अलग तरीके के नुकसान हो सकते हैं, और ये जो नुकसान होते हैं वो Exchange rate के थ्रू होते हैं। अब हम पहले ये देखें कि ये Exchange rate क्या है, है ना। तो Exchange rate जो है वो किसी भी कंट्री की जो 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 भी करेंसी होती है, जैसे ले सपोज़ कि हम इंडिया की बात कर रहे हैं तो हम रुपी की बात कर रहे हैं, ठीक है, इंडियन रुपी की बात कर रहे हैं, आईएनआर की बात कर रहे हैं, इंडियन नेशनल रुपी की बात कर रहे हैं। तो किसी भी कंट्री की जो Exchange rate होती है वो ये होती है कि इस इसको दूसरी करेंसी यानी फॉरेन करेंसी में किस दर पर जो है वो एक्सचेंज किया जा सकता है, उसी से बना है Exchange rate. ले सपोज़ कि फॉर एग्जांपल हम बोलते हैं कि अगर seventy rupees equal to one dollar है तो इंडिया का जो Exchange rate है किसके कंपैरिजन में, डॉलर के साथ, तो डॉलर के साथ जो इंडिया का Exchange rate है वो ये हो जाएगा, यानी एक डॉलर बराबर कितने रुपीस। उसी तरह से एक यूरो बराबर कितने रुपीस, है ना, ये हम लिख सकते हैं कि एक यूरो बराबर कितने रुपीस हैं, तो वो आपका यूरो के साथ हमारी जो कन्वर्टिबिलिटी या यूरो के साथ जो हमारी Exchange rate है उसको शो करेगा। अब पहले इसको देख लें कि ये Exchange rate जो है एक फ्री मार्केट इकोनॉमी में डिटरमिन कैसे होती है। तो इसको आप सिंपली ऐसे समझ सकते हैं कि एक ग्राफ से मैं आपको समझाने की कोशिश करता हूँ और इससे आपको ये भी समझ में आ जाएगा कि कैसे बीओपी में जो चेंजेस हैं वो Exchange rate में चेंजेस करते हैं और Exchange rate में चेंजेस अगर होंगे तो क्यों जो है इनस्टेबिलिटी बनी रहेगी। तो वाई एक्सेस और लेट सपोज कि ये एक्स एक्सेस है और एक्स एक्सेस पे हम सप्लाई एंड डिमांड लेते हैं किसकी, फॉरेन करेंसी की, supply and demand of foreign currency quantity. Let suppose हम डॉलर्स की बात कर रहे हैं तो हम यूएस डॉलर की बात कर रहे हैं तो हम कहेंगे क्वांटिटी ऑफ ऑफ डॉलर, है ना, तो यूएस डॉलर की। और वाई एक्सेस पे हम ले रहे हैं प्राइस ऑफ डॉलर, यानी इस इस जो भी एक डॉलर है उसकी प्राइस क्या है, यानी इसको आप बोल सकते हैं कि रुपीस पर डॉलर, है ना, यानी कितने एक डॉलर में कितने रुपीस, ठीक, तो ये ये यहाँ पे आ जाएगा, ठीक है। ऑब्वियस है कि आप एक्सेस पे वाई एक्सेस पे ऊपर की तरफ बढ़ेंगे तो आपको आ, ये शो होगा कि आ, पर डॉलर जो है वो यहाँ पे रुपीस कितने हैं और इधर आपकी क्वांटिटी है किसकी, डॉलर की, यानी सप्लाई एंड डिमांड। अब जो डिमांड कर्व है, मैं सिंपल लीनियर डिमांड फंक्शन ले रहा हूँ और सिंपल जो है आपका सप्लाई फंक्शन ले रहा हूँ। तो ये सपोज़ करिए कि एस एस जो है वो सप्लाई है किसकी, आपकी फॉरेन एक्सचेंज यानी यहाँ पे डॉलर की, और ये जो है डिमांड है आपके डॉलर की। और ऑब्वियस है कि डिमांड एंड सप्लाई जो है वो नॉर्मल जो आपके जो कोर्स होता है यानी लॉ ऑफ डिमांड और लॉ और सप्लाई के हिसाब से काम कर रहा है, यानी किसी वस्तु की कीमत जितनी ज़्यादा होगी उसकी डिमांड उतनी ही कम होगी, और किसी चीज़ की कीमत जितनी ज़्यादा होगी उसकी सप्लाई उतनी ही ज़्यादा होगी। तो किसी चीज़ की प्राइस जितनी ज़्यादा होगी सप्लाई उतनी ही ज़्यादा होगी, तो ये एक एक पॉजिटिव स्लोप लिए ऊपर उठता हुआ कर्व है सप्लाई कर्व, और डिमांड कर्व जो है वो नेगेटिव स्लोप लिए हुए नीचे गिरता हुआ कर्व है फ्रॉम लेफ्ट टू राइट। अब आप देखिए जहाँ पर ये दोनों एक दूसरे को इंटरसेक्ट करेंगे वहाँ पर जो है वो Exchange rate डिसाइड हो जाएगी। कहाँ, सॉरी ये थोड़ा सा आप इसको एक सीधी लाइन खींच सकते हैं और उससे आपको ज़्यादा अच्छे से समझ में आ जाएगा। आ, तो मेरी ड्राइंग थोड़ा अच्छी नहीं है तो आप you can you please tolerate with me. और आप देखिए यहाँ पे ये आपकी डिसाइड हो गई, ये आपकी रुपी पर डॉलर कितना रुपी, लेट्स सपोज हम इसको बोलते हैं कि ये 65 का रुपी 65 का लेवल था, और ये आपका हो गया सप्लाई और डिमांड यहाँ पे डॉलर्स की बराबर है, और जहाँ पे एक दूसरे को इंटरसेक्ट कर रही है वहाँ पर जो है आपका Exchange rate एक डॉलर की हो गई। तो ये one dollar is equal to आपका सिक्सटी फाइव रुपीज़ आपका ये Exchange rate आपकी हो गई। तो जहाँ पर सप्लाई और डिमांड एक, this is about the free market economy है ना, सप्लाई और डिमांड से डिसाइड हो रहा है फॉरेन एक्सचेंज की कि Exchange rate जो है वो क्या होगी। अब लेट्स सपोज कि आप हम बात करें कि अ, अ, अगर मार्केट में जो है वो डिमांड बढ़ जाती है डॉलर्स की, है ना, तो मार्केट में अगर डिमांड बढ़ती है डॉलर की तो ये शिफ्ट करेगा ऊपर की तरफ, और जो नया जो डिमांड कर्व है वो ओल्ड सप्लाई कर्व को यहाँ पर इंटरसेक्ट करता है। तो आप देखेंगे कि जो Exchange rate है वो क्या हो जाएगी, बढ़ जाएगी। Let's suppose कि ये पैंसठ से सत्तर हो जाती है, है ना, क्योंकि ये ऊपर का लेवल है। और इसके उल्टा क्या होगा, अगर मान लीजिए कि डिमांड मार्केट में कम होती है तो ये डी डबल डैश है, और डॉलर की डिमांड मान लीजिए मार्केट में कम होती है तो ये आपकी बन जाएगा, लेट्स सपोज कि ये सिक्सटी रुपीज़ का लेवल है, है ना। तो Exchange rate आप देखिए किस तरीके से चेंज होगी अगर डिमांड में या सप्लाई में चेंजेस, ये सप्लाई में चेंजेस के साथ भी हो सकता है कि सप्लाई मान लीजिए कि किसी समय पे डॉलर की सप्लाई बहुत ज़्यादा मार्केट में बढ़ गई तो वो पुराने डिमांड कर्व को नीचे की तरफ इंटरसेक्ट करेगी तो Exchange rate गिरेगी। सप्लाई अगर जो है वो बढ़ेगी तो इस तरह से होगा, सप्लाई अगर कम हो गई डॉलर की तो ये Exchange rate जो है वो बढ़ सकती है। तो इसको आप सिंपली ऐसे समझ सकते हैं कि अगर डॉलर की सप्लाई आपके यहाँ अच्छी है, यानी डॉलर की सप्लाई अगर आपके यहाँ लगातार बढ़ रही है, लेकिन डिमांड के साथ साथ बढ़ रही है तो Exchange rate में ज़्यादा चेंजेस नहीं आएंगे। लेकिन अगर एक कंपोनेंट जो है उसमें ज़्यादा चेंजेस ना हो और दूसरे कंपोनेंट में बहुत तेज़ी से चेंजेस हों तो Exchange rate में जो है वो उतार चढ़ाव आ सकते हैं। अब इसका इफेक्ट क्या पड़ता है आप देखिए स्टेबिलिटी पर। हम बात कर रहे हैं कि अगर Exchange rate में ज़्यादा उतार चढ़ाव आएंगे तो मार्केट में इनस्टेबिलिटी आएगी और ये एक मेजर Macroeconomic इशू और सीरियस बीओपी इशू बन सकता है। कैसे बन सकता है ये आप समझने की कोशिश करिए। हम बात कर रहे हैं एक्सपोर्ट्स की और हम बात कर रहे हैं इम्पोर्ट्स की, ठीक है। अब आप समझने की कोशिश करिए सबसे पहले तो ये कि कोई भी एक्सपोर्टर जो होगा, लेस हम इंडिया की बात कर रहे हैं तो इंडिया के जो एक्सपोर्टर होंगे, ले सपोज अगर वो यूएस को एक्सपोर्ट कर रहे हैं कोई भी चीज़ें, तो यूएस जो है उनको उसके बदले में डॉलर्स में पेमेंट करेगा, है ना। और इसी तरीके से जो इम्पोर्टर हैं हमारे, कोई भी चीज़ अगर वो यूएस से इम्पोर्ट करते हैं तो यूएस से कोई वस्तु अगर मान लीजिए आई, कमोडिटी या सर्विस आई, तो उसके बदले में इम्पोर्टर्स को क्या करना पड़ेगा, उनको पेमेंट करना पड़ेगा। अब ये पेमेंट रुपीस में तो करेंगे नहीं, क्योंकि यूएस वाले रुपीस का क्या करेंगे, यूएस को तो चाहिए डॉलर, क्योंकि वहाँ डॉलर चलता है। तो यूएस जो है वो डॉलर, यूएस को जो डॉलर देने के लिए इम्पोर्टर्स को क्या करना पड़ेगा, इम्पोर्टर्स को अपने यहाँ पे रुपीस दे करके डॉलर में कन्वर्ट करना पड़ेगा और ये डॉलर जो है वो अपने जो भी इम्पोर्टर एजेंसी है उसको पेमेंट करना पड़ेगा। तो इस तरीके से ये जो पेमेंट होते हैं ये फाइनेंशियल ट्रांजैक्शंस और फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस के थ्रू होते हैं, ठीक है। अब बैंक सिस्टम जो है वो कन्वर्ट करके देगा रुपीस को डॉलर में, डॉलर को रुपीस में। अब आप देखिए यहाँ पे जब भी Exchange rate में चेंजेस आएंगे, लेट सपोज कि Exchange rate जो है वो पैंसठ से जो है वो सत्तर हो जाती है पर डॉलर, है ना। तो यहाँ पर आप देखिए जो एक्सपोर्टर होगा जब वो वस्तु को एक्सपोर्ट करेगा तो उसको तो पेमेंट किस में मिल रहा है, डॉलर में, ठीक है। Let suppose कि उसको पेमेंट डॉलर में मिला, पहले उसको सेम डॉलर, मान लीजिए उसने हंड्रेड डॉलर का जो है वो एक्सपोर्ट किया। अब हंड्रेड डॉलर का अगर उसने एक्सपोर्ट किया तो पहले उसको हंड्रेड डॉलर को कन्वर्ट करने पर कितना रुपए मिलता, पैंसठ सौ रुपये, ठीक है। लेकिन अब उसको कितना मिल जाएगा हंड्रेड डॉलर पे, सात हज़ार रुपये, ठीक है ना। तो आप देखिए कि Exchange rate अगर बढ़ी तो उसका फ़ायदा क्या हुआ, किस किस तरीके से हुआ, एक्सपोर्टर्स की हमारी इनकम बढ़ गई, है ना, यानी हमारी एक्सपोर्ट्स की इनकम बढ़ गई, यानी हमारा एक्सपोर्ट्स का जो आपका जो क्रेडिट पक्ष है वो बढ़ जाएगा। इसका असर इम्पोर्टर्स पे क्या होगा वो देख लीजिए। इम्पोर्टर्स को आप मानिए कि इम्पोर्टर्स जब भी कोई वस्तु इंपोर्ट करेंगे, कोई कमोडिटी या सर्विस इंपोर्ट करेंगे, तो जाहिर सी बात है उनको पेमेंट जो है वो डॉलर में करना है। जिस भी मान लीजिए यूएस एजेंसी उससे वो मंगा रहे हैं तो यूएस एजेंसी को उनको डॉलर में पेमेंट करना है। अब पहले उनको पैंसठ रुपये में कितना मिल जाता था, एक डॉलर मिल जाता था, ठीक है। लेकिन अब इसी एक डॉलर के लिए Exchange rate क्योंकि बढ़ गई है, उनको कितना रुपए देना पड़ रहा है, सत्तर रुपये, और तब जाके उनको एक डॉलर का सामान यूएस से मिल रहा है। तो एक्स हमारे यहाँ पे इंपोर्ट्स पे कैसा असर पड़ रहा है, इसका नेगेटिव इम्पैक्ट पड़ रहा है। आप देखिए, तो इससे हमारे एक्सपोर्ट्स क्या, इंपोर्ट्स क्या हो गए, महँगे हो गए। तो जाहिर सी बात है जब भी Exchange rate जो है वो पैंसठ से सत्तर पर जाएगी, यानी Exchange rate में जो है वो बढ़ोतरी होगी, यानी आपका जो रुपी जो है वो आपका डेप्रिसिएट करेगा। इसको हम क्या बोलते हैं, डेप्रिसिएशन ऑफ रुपी, है ना, यानी इसका मूल्य ह्रास, रुपए में मूल्य ह्रास। तो जब भी रुपए का मूल्य ह्रास होगा तो हमारे इंपोर्ट्स जो हैं वो महँगे हो जाएँगे और एक्सपोर्ट्स जो हैं वो क्या हो जाएँगे, सस्ते हो जाएँगे। ये एक्सपोर्ट्स को बढ़ाने की टेंडेंसी रखेंगे, है ना, और इंपोर्ट्स को घटाने की टेंडेंसी रखेंगे। और अगर इंपोर्ट्स घटेंगे और एक्सपोर्ट्स बढ़ेंगे तो जाहिर सी बात है कि हमारे यहाँ का क्रेडिट जो है वो बढ़ेगा और डेबिट जो है वो कम होगा, यानी हमारे यहाँ सप्लाई फॉरेन एक्सचेंज की बढ़ेगी और हमारे यहाँ डिमांड जो है वो कम होगी। क्यों? क्योंकि इंपोर्ट्स महँगे हो गए हैं, तो इंपोर्ट्स महँगे हो गए हैं तो डॉलर की डिमांड कम हो जाएगी। अब आप देखिए, सप्लाई बढ़ना और डिमांड का कम होना, अब आप देखिए इस फिगर से आप समझ सकते हैं कि सप्लाई अगर मान लीजिए मार्केट में बढ़ी तो ये राइट शिफ्ट की, राइट की तरफ शिफ्ट करेगा एस डैश, और डिमांड मान लीजिए उतनी ही रहती है, कम नहीं होती, फिर भी आप देखिए ये इस इंटरसेक्ट कहाँ पे करेगा, इस पॉइंट पे, जो कि पहले, पहले से एक लोवेस्ट पॉइंट है, पहले से एक लोवेस्ट पॉइंट है पैंसठ से नीचे। यानी ये जो सिचुएशन है, जो Exchange rate जो है वो अपने आप को समायोजित करने की कोशिश करेगी, है ना। कैसे समायोजित करने की कोशिश कर रही है, एक, एक फ्री मार्केट में डिमांड और सप्लाई के द्वारा फॉरेन एक्सचेंज की। और ये जो फ्लक्चुएशंस हैं इसी को हम बोलते हैं एक्सटर्नल इम्बैलेंस, है ना, एक्सटर्नल इम्बैलेंस। और ये जो एक्सटर्नल इम्बैलेंस है ये बीओपी के जो इश्यूज हैं उनको क्रिएट कर सकता है। अगर Exchange rate में कोई चेंजेस आए तो वो बीओपी में प्रॉब्लम क्रिएट कर सकते हैं। अगर हमारे बीओपी में क्रेडिट और डेबिट में कोई चेंजेस आए तो वो हमारे Exchange rate को प्रभावित कर सकते हैं। और ये अगर आप फ्री मार्केट इकोनॉमी को देखें तो ये फ्री मार्केट इकोनॉमी अपने आप को क्या करेगी, एडजस्ट करेगी, वापस जो है वो संतुलन के बिंदु पर जाने की कोशिश करेगी। लेकिन जो आप इकोनॉमीज़ को देखेंगे, रियल सिचुएशंस देखेंगे, तो वहाँ पर आपको जो Exchange rate होती हैं और जो आपका जो एक्सटर्नल सेक्टर होता है वो इतना फ्री नहीं होता, वो फ्रीली मैनेज नहीं, वो उसको अब मैनेज करके चलते हैं जो आपके कमर, जो आपके सेंट्रल बैंक्स होते हैं। तो सेंट्रल बैंक्स जब भी इस चीज़ को मैनेज करके चलेगा तो वो कोशिश करेगा कि बीओपी में और Exchange rate में जो इस तरह के इशू हैं, यानी खासकर Exchange rate में जो बहुत ज़्यादा उतार चढ़ाव हैं और उसकी वजह से बीओपी में जो इश्यूज़ आ रहे हैं या बीओपी में जो बहुत ज़्यादा उतार चढ़ाव हैं उनको कंट्रोल करने की कोशिश की जाए, ताकि जो इंटरनल स्टेबिलिटी के साथ साथ एक्सटर्नल स्टेबिलिटी को भी मेंटेन किया जाए। मैंने लास्ट क्लास में आपको बताया था internal stability means price stability. आपकी कंट्री में यानी रुपी जो है उसकी जो वैल्यू है उसमें ज़्यादा चेंजेस नहीं आने चाहिए, ठीक है। इन्फ्लेशन, डिफ्लेशन, ये सारी प्रॉब्लम्स नहीं आनी चाहिए, वो आपको इंटरनल स्टेबिलिटी बना के रखेगा। और जो Exchange rate है आपका वो आपकी एक्सटर्नल स्टेबिलिटी को शो करता है। तो जितनी ज़्यादा Exchange rate जो है वो आ, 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 एक जगह पर सीमित रहेगी या एक बाउंड में ऊपर नीचे करेगी, एक एक लिमिट में ऊपर नीचे करेगी, तो वो एक इकोनॉमी के लिए अच्छा है, है ना। यानी लेट्स सपोज कि हम बात करते हैं कि पाँच परसेंट ऊपर नीचे हो सकता है किसी भी Exchange rate में एक एक पर्टिकुलर टाइम पीरियड में, लेकिन अगर उससे ज़्यादा हो रहा है इसका मतलब फ्लक्चुएशंस बहुत ज़्यादा हैं और ये फ्लक्चुएशंस जो हैं ये Macroeconomic इशू क्रिएट कर देंगे, आपके यहाँ सीरियस बीओपी प्रॉब्लम्स को क्रिएट कर सकते हैं और ये एक इसलिए मेजर Macroeconomics के रूप में जो है वो पढ़ा जाता है। तो I hope कि आपको समझ में आया हो कि Balance of Payment और Exchange rate क्या है, कैसे ये एक दूसरे से इंटरकनेक्टेड है। और इस तरीके से जो आपका मॉड्यूल वन है वो हमारा कंप्लीट हो जाएगा। ये आपने देखा Macroeconomics का मॉड्यूल वन, और इसमें हमने केवल इंट्रोडक्शन लिया है कि Macroeconomics क्या है, macroeconomic इश्यूज़ क्या क्या हैं, और नेक्स्ट लेक्चर में हम इसको और डिटेल्स में देखने की कोशिश करेंगे और हमारा मॉड्यूल टू या यूनिट टू शुरू होगी जो कि नेशनल इनकम अकाउंटिंग से रिलेटेड है। तो फॉर मोर वीडियोज़ आप जुड़े रहिए और हम नेक्स्ट लेक्चर में देखने की कोशिश करेंगे कि नेशनल इनकम अकाउंटिंग का कॉन्सेप्ट क्या है और जीडीपी और मेजरमेंट क्या है, कैसे नेशनल इनकम का आप कर सकते हैं और रिलेटेड इश्यूज़ क्या हैं। थैंक यू सो मच जुड़े रहने के लिए।